कि रिजिस्टेंट डिप्रेशन के बारे में मैं आपसे आज बात करने वाला हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन चथा विस्टनुकी दग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं हमारे ऑंलाइन अंभियम कंस करते रहते हैं आज मैं आपसे बात करने वालो वो डिप्रेशन की कि जो रेंश्स्टन्ट ट्रीक्मेंट मतलब ट्रीक्मेंट को रिस्पांस सिर्दे मैं मैं और दिप्रेशन तो तो उसका वह भी treatment करना ज़रूरी होता है कभी कभी एक antidepressant के साथ में दो या तीन antidepressant साथ में लगा सकते हैं और हम लगाते भी है मतलब दो या तीन antidepressant एक साथ उसको देते हैं क्योंकि 6-8 हपते होने के बाद में भी यदि कोई उसका फायदा नहीं हो रहा है तो हमको और antidepressant देने की जरूत पड़ती है और देना भी चाहिए फिर उसके साथ लीथियम का treatment है मतलब लीथियम देते हैं कुछ लोगों को थायराइड नालन होने के बाद में थायराइड का dose देते हैं कुछ लोगों को sodium valproate देते रहते हैं तो ऐसे अलग-अलग दवाईय उसके साथ में हम देते हैं तो फिर antidepressant दवाई काम करती है इदि सब दवाईया देने के बाद देड़ दो मेना हो गया पूरा और दो मेने के बाद में adequate treatment देने के बाद में भी depression उसका ठीक नहीं हो रहा है तो हम electroconvulsive therapy, electroconvulsive treatment हम उसकी सोच सकते हैं और वो दे सकते हैं क्यो तो कोई भी depression का patient के ठीक नहीं हो रहा है तो वो भी एक देखना पड़ेंगा कि वो दवाई ले रहा के नहीं ले रहा है क्योंकि उसको ठीक नहीं होना चाहता है वो बोलता है कि नहीं मरने का है ऐसे city में उसको relative उसने कितनी भी दवा दे दिया और उसने मुह में रख दिया लिया नहीं कि उसको मरने का है तो फिर कैसा अच्छा होंगा तो भी देना वो भी देखना जरूरू यह को दवाई खारा के नहीं खारा है एडिक्वेट डोस में है क्या regular ले रहा है क्या तो वो लिया तो पिर पेशन ठीक हो सकता है तो ऐसा कोई प्राब्लिम है दी रहा आ अच्छा लागा तो जरू सर्सक्राइब करो लाइक करो शेयर करो ताकि मेरे वीडियो आपको बार बार आते रहेंगे यह आप क्लिक करते बिल आइकॉन की ऊपर तो मेरे वीडियो के नोटीजिए आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे ठैक्स पर वाचिंग